एक ग्रेट प्लेयर वो होता है जो अपनी इनिंग से मैच जिता दे, लेकिन ग्रेटेस्ट प्लेयर वो भी होता है जो बिना आउट हुए मैदान छोड़ दे और दिल जीत ले। इस ग्रेटेस्ट प्लेयर का नाम है महेंद्र सिंह धोनी। जब इंडिया और वेस्ट इंडीज की सीरीज चल रही थी, वेस्ट इंडीज ने पहली पारी में बढ़त ली, लेकिन उसके बाद वसीम जाफर ने बहुत ही शानदार पारी खेली और टीम इंडिया को आगे कर दिया। फिर टीम इंडिया का चैलेंज था, ताबड़तोड़ रन बनाइए, जल्दी से डिक्लेयर कीजिए, वेस्ट इंडीज से मैच छीनिए, और यह काम कर रहे थे महेंद्र सिंह धोनी। एक सौ इक्यावनवें ओवर में जब डेव मोहम्मद आए, महेंद्र सिंह धोनी ने तीन लगातार छक्के लगाए, आई I mean mean, चार लगातार छक्के लगाए, लेकिन चौथा जो सिक्सर था उसे डैरेन गंगा ने कैच कर लिया। अंपायर को क्लियर नहीं था कि कैच करते वक्त उनका पांव बाउंड्री से लगा या नहीं लगा। काफी डिस्कशन हुआ, टीवी अंपायर को भी रिफर किया गया, लेकिन फिर भी डिसीजन धोनी के फेवर में ही आया कि वो not out है। ब्रायन लारा जो वेस्ट इंडीज के कैप्टन थे, वो महेंद्र सिंह धोनी के पास आए, आकर उन्होंने कहा कि डैरेन गंगा कह रहे हैं कि उन्होंने क्लीन कैच किया है, आई डोंट थिंक वो झूठ बोल रहे हैं। महेंद्र सिंह धोनी को ऐसा लगा कि the legend like Brian Lara उनसे झूठ नहीं कहेंगे। उन्होंने उनकी बात मानी और अपना विकेट दे दिया। यह बात देखकर तब के कप्तान राहुल द्रविड़ ने पारी डिक्लेयर कर दी, लेकिन जो एग्जाम्पल महेंद्र सिंह धोनी ने सेट किया, ऐसा कोई विरला ही कर पाता है। अपनी स्पोर्ट्समैन स्पिरिट और understanding of cricket and cool mind की वजह से माही मार रहा है, हम सबका फेवरेट स्लोगन है। ये महेंद्र सिंह धोनी की कहानी कैसी लगी जरूर बताइएगा, और कुछ कहानियां तो आपके पास भी होंगी, वो भी सुनाइएगा।